नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं शनि ढैया से संबंधित कुछ विशेष विचारणीय तथ्य लेकर के। 24 जनवरी 2020 शनिदेव राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। राशि परिवर्तन के साथ ही शनि की ढैया मिथुन राशि एवं तुला राशि के जातकों के लिए प्रभावी हो जाएगी। इस ढैया से किसको कितना कष्ट होगा, कष्ट होगा भी या नहीं, शनि की ढैया कब विशेष कष्टदायी होती है, क्यों विशेष कष्टदायी होती है या होती भी है या नहीं, इस विषय पर हमारी चर्चा होगी। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल शुक्रवार है और जैसा कि आप सभी जानते हैं शुक्रवार को मैं कार्यक्रम सवाल आपके जवाब हमारे लेकर के आप सबके सम्मुख हाजिर होता हूं। तो प्रिय दर्शकों, इस कार्यक्रम के लिए अपने प्रश्न कार्यक्रम के कमेंट में देना न भूलें। बस याद रखिए उस शर्त को, प्रश्न सार्वभौमिक होने चाहिए। उन्हीं प्रश्नों का यहां चुनाव होगा जो सार्वभौमिक होंगे, सनातन धर्म से संबंधित हों, पूजा पाठ से संबंधित हों, ज्योतिष से भी संबंधित हो तो सार्वभौमिक होने चाहिए। तो अपने प्रश्न कार्यक्रम के कमेंट में देना न भूलें। शनि की ढैया, वर्तमान समय में यह ढैया वृषभ और कन्या राशि के जातकों को चल रही है। अब मिथुन और तुला राशि के जातकों के लिए यह ढैया होगी। देखा जाए तो वृषभ राशि, मिथुन राशि, कन्या राशि, तुला राशि, कुंभ और मकर और कुंभ राशि, इन राशि के जातकों के लिए शास्त्रीय मत यह है कि शनिदेव ज्यादा कष्ट प्रदायक नहीं होते हैं, पीड़ा प्रदान नहीं करते हैं, ढैया और साढ़े साती में कष्ट नहीं देते। लेकिन मैं यही कहूंगा कि ये पूर्णतः सत्य नहीं है। शनिदेव कष्ट इन्हें भी देते हैं, विशेषकर अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा का संबंध किसी भी प्रकार से शनि से बन जाए तो शनि की ढैया और साढ़े साती विशेष रूप से आपके लिए कष्टदायी होगी। यह बताने की आवश्यकता नहीं, आप भुक्त भोगी हैं इसके। अब हम सबसे पहले जानें कि ढैया लगती कब कब है। तो जब राशि से शनि चतुर्थस्थ होते हैं और अष्टमस्थ होते हैं, जब राशि से शनि चतुर्थ में संचरण करते हैं और अष्टम में संचरण करते हैं तो जातक को ढैया लग जाती है। अब कौन सी ढैया कितना कष्टदायी होती है, कितना नुकसान इसका होता है, इस पर हमारी चर्चा होगी। सबसे पहली राशि कौन सी है जिसको ढैया लगने जा रही है 2020 के जनवरी से, तो वो राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों को अब शनि की ढैया लगेगी। क्यों? क्योंकि शनिदेव का संचरण मकर राशि में होगा। तो मकर राशि में होने से अगर आप गिने तो मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धन, मकर राशि से शनिदेव अष्टमस्थ होंगे। अब यहां पर शनि का संचरण क्या लेकर के आने वाला है, क्या परेशानी होगी आपको, इसके बारे में जानिए। देखिए, कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें बताना डराने जैसा ही होता है। अगर मैं आम शब्दों में कहूं, या तो इसे बताया ना जाए, और बताया जाए तो सामने वाले को डर लगेगा ही लगेगा। जैसे पिछले दिनों मैंने राशि से शनि का पंचमस्थ होना बताया था पनौती के बारे में। मैंने जैसा कि बताया, लगभग 10 कमेंट ऐसे आए थे जिन्होंने इस पर प्रश्न चिन्ह लगाया, गिनती के वो 10 थे। और प्रिय दर्शकों, यहां एक और बात बताना आपको मैं भूल गया, बता देता हूं। असल में देखा जाए तो मैं ज्यादा किताब से नहीं, गुरुकुल की पढ़ाई है मेरी, और उसमें गुरुर्वाक्यम प्रमाणम, गुरु का वाक्य ही प्रमाण माना जाता है। यानी गुरु ने कहा तो प्रमाणित है, वहां किसी किताब की हमें आवश्यकता नहीं होती। लेकिन जब कुछ लोगों ने उस पर प्रश्न चिन्ह उठाया तो प्रमाण आवश्यक था, और मुझे कहने में कोई संकोच नहीं कि मेरे पास इसका कोई प्रमाण था ही नहीं। प्रमाण था ही नहीं तो मैं दूंगा कहां से। लेकिन हमारे प्रिय दर्शक और हमारे मेरे कार्यक्रम में जो भी आप थंबनेल देखते हैं, बैकग्राउंड देखते हैं, बनाने वाले सोम सुंदर जी ने इसका प्रमाण प्रस्तुत कर दिया कि यह प्रमाण है। कन्नड़ में अगर बताया, वहां पर लिखा, मैं जानता था इस चीज को, लेकिन मैंने कहा ना कि मेरे पास किताबी प्रमाण था ही नहीं, मेरे पास तो बस यही प्रमाण था, गुरुर्वाक्यम प्रमाणम, गुरु का वाक्य है, प्रमाणित है, उस पर कोई प्रश्न चिन्ह हो ही नहीं सकता। और जो लोग भोग रहे हैं वो जानते हैं, लेकिन उन्होंने उसका पुस्तक में प्रमाण दिखाया कि है और भयंकरतम प्रभावी है ये, और उस किताब में उदाहरण के साथ था कि इस व्यक्ति को इतना नुकसान हुआ। तो मैं खैर लोगों के ऊपर आजमा रहा हूं, रोज देख रहा हूं, तो मुझे उसका प्रूफ देने की कोई आवश्यकता नहीं थी, बस आप लोगों को सचेत करने की आवश्यकता थी। अब एक तरह से सचेत करना डराने जैसा ही होता है। जैसे कि अब मिथुन राशि को ले लीजिए, आपकी राशि से शनिदेव अष्टमस्थ होंगे। अब या तो मैं सचेत कर रहा हूं या डरा रहा हूं, मेरे हिसाब से मैं आपको सचेत कर रहा हूं, आपके हिसाब से अब आप इसको समझ लीजिए। निसंदेह ये ढैया आपके लिए कष्टदायी होगी। क्यों?
शनिदेव वैसे तो अष्टम भाव में खुद की राशि में होंगे और शनिदेव का अष्टम भाव में होना बाकी के ग्रहों की अपेक्षा कहीं अच्छा माना गया है। क्यों? क्योंकि शनिदेव का स्वभाव जो है वो कहीं ना कहीं वृद्धि का है। जहां बैठते हैं उस भाव के प्रभाव में वृद्धि कर देते हैं और अष्टम भाव आयु का भाव है, तो आयु में वृद्धि कर देंगे। लेकिन आखिर ये ढैया मैंने कहा था क्यों कष्टदायी होती है, इस पर भी चर्चा होगी। तो आखिर अष्टमस्थ मिथुन राशि के लिए शनिदेव कष्टदायी क्यों होंगे? अब इस क्यों का जवाब विचार किया जाए। शनिदेव की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर होगी, सातवीं दृष्टि धन भाव पर और इनकी दसवीं दृष्टि ज्ञान भाव पर होगी, इसीलिए कष्टदायी होंगे। विचार करिए फिर से, शनिदेव की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर होने से कार्यक्षेत्र में लगातार उतार चढ़ाव, और अगर आप मेरे आने वाले दिनों में पुनः बताऊंगा साढ़े साती के बारे में, तब फिर से उन बातों की चर्चा करूंगा कि शनिदेव अपना प्रभाव कैसे देते हैं। तो शनिदेव अपना प्रभाव देने के लिए सबसे पहले चंद्रमा को पकड़ते हैं, यानी मन को, और जातक से लगातार निर्णय कराना शुरू कर देते हैं। और जातक को ऐसा लगता है कि वो जो कर रहा है वो सब के सब सही है। और इसके बाद बारी आती है शनिदेव के न्याय की, और वो ऐसा न्याय करते हैं कि व्यक्ति बिलबिला उठता है। वैसा ही होगा शनिदेव की दृष्टि कर्म भाव पर। आपको ऐसा लगेगा कि प्रारंभिक दौर में जैसे ही ढैया लगेगी आपको ऐसा लगेगा कि मैं जो कर रहा हूं सब का सब सही होते जा रहा है, मैं जो निर्णय ले रहा हूं सब सही है। और बस यहीं पर आप अगर सावधान नहीं हुए, सचेत नहीं हुए, सतर्क नहीं हुए, तो ग्रह का एकमात्र बल है आपका मन। ग्रह आपके ऊपर प्रभावी हो ही नहीं सकता अगर मन को हटा दिया जाए। ग्रह का प्रभाव ही मन के माध्यम से है। अगर आप सचेत हो गए, हर निर्णय के पीछे दूर तक आपने सोचा, तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। नुकसान मानसिक तो होना ही है, मानसिक अशांति रहेगी, लेकिन अगर इसी में जल्दबाजी आप कर बैठे तो कार्य क्षेत्र में बड़ा नुकसान कर बैठेंगे। आपको शुरुआत में ऐसा लगेगा कि आप जो कर रहे हैं सब सही हो रहा है। तो शनिदेव की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर पड़ेगी और कार्य क्षेत्र में ये उथल पुथल मचा करके रख देंगे। दूसरी दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी, जो वाणी का भाव है, खाने पीने का भाव है, भोग भौतिक सुखों में आपकी रुचि बढ़ जाएगी। वाणी कई बार ऐसे कड़वी हो जाएगी कि जो आपके अपने हैं आपकी वाणी के कारण आपसे दूर होने लगेंगे। और शनिदेव की तीसरी दृष्टि ज्ञान पर पड़ेगी और यहां पर सबसे ज्यादा मार यही करेंगे। ये कैसे? अपनी दसवीं दृष्टि से ज्ञान भाव को देखेंगे और आपसे निरंतर गलत निर्णय कराना शुरू करेंगे। गलत निर्णय कराएंगे, कार्यक्षेत्र में हानि, धन संचय होना खत्म, वाणी कड़वी, आपके अपने आप से दूर होने लगेंगे। फलस्वरूप ये ढैया आपके लिए विशेष रूप से कष्टदायी होगा। तो क्यों होगा, किसको ज्यादा होगा, यह मैंने बताया। अब आप मिथुन राशि के हैं और आपकी कुंडली में शनिदेव वक्री हैं।
जन्म कुंडली में शनिदेव वक्री हैं अथवा जन्म कुंडली में शनिदेव मकर राशि में ही हैं, चंद्रमा से किसी भी प्रकार से उनका संबंध नहीं है, तो आपको बहुत ज्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है। ढैया मानसिक अशांति अवश्य देगी। हनुमान जी की शरण में जाकर के, हनुमान जी की हनुमान जी की कृपा पा करके, यानी हनुमान जी के मंदिर में जाना, हनुमान जी का दर्शन करना, पीपल के वृक्ष में प्रातःकाल जल चढ़ाना, सायंकाल दिया जलाना, सुंदरकांड का पाठ करना, ये आपको सुरक्षा प्रदान कर देगा। यानी आप बहुत हद तक यूँ कहें कि एक ऐसे सुरक्षा कवच में रहेंगे जहाँ से शनि की ये ढैया आएगी, आपके सुरक्षा कवच को बेधेगी, सुरक्षा कवच टूट भी जाए लेकिन आपको कुछ नहीं होगा, शनि की ढैया चली जाएगी। लेकिन अगर आपकी कुंडली में ऐसी स्थिति नहीं है, शनि वक्री नहीं है और ऊपर से कहीं SHANI KI DRISHTI चंद्रमा पर है, तो आपको सावधान हो जाना चाहिए। मैंने अभी अभी जो उपाय बताया उसे अक्षरशः उसका पालन करिए। रोटी पर सरसों तेल डाल करके और कुत्ते को खाने के लिए दीजिए, इससे भी शनि की ढैया में राहत मिल जाती है। तो ये काम आप अवश्य कर लीजिएगा, आपको सुरक्षा इससे मिल जाएगी। हनुमान जी की शरण में बने रहिए। मेरा अपना अनुभव है, हनुमान जी की शरणागति शनि की ढैया और साढ़े साती का रामबाण इलाज है, रामबाण। तो आप इस इलाज को पकड़िए, बाकी किसी चक्कर में मत पड़िए। हनुमान जी की शरण में आइए, समस्या दूर। बारी आती है उस दूसरी राशि की जिसको ढैया लगने जा रही है, और वो दूसरी राशि है तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए मैं कहूँगा कि आपको ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। साढ़े शनि की यह ढैया आपको भी कष्ट देगी, लेकिन ज्यादा आप परेशान मत होइए, आपको ज्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्षेत्र का कारक, क्षेत्र के कारक हैं शनिदेव, क्षेत्र भाव में होंगे। क्षेत्र भाव में होने से प्लस पॉइंट। लॉटरी, सट्टा, जुआ, इसकी आदत है, ढाई साल के लिए त्यागिए। एक दूसरा, शनिदेव की तीसरी दृष्टि षष्ठम भाव पर पड़ेगी तो अच्छा ही है, शत्रुओं से निजात दिलाएँगे। बुरा भी है, शत्रु पैदा करा देंगे। आपको शत्रुता से दूर रहनी चाहिए, शत्रुता पालने से बचना चाहिए। शत्रुता से जितनी दूरी बना करके रखेंगे उतना आप सुरक्षित रहेंगे। शनिदेव की सातवीं दृष्टि कर्मभाव पर पड़ेगी, पिता के साथ संबंधों में कमी, पिता की सेहत पर असर डालेंगे, कार्य क्षेत्र में लगातार परेशानी उत्पन्न करेंगे, उतार चढ़ाव की स्थिति बनाएँगे। लेकिन जैसा कि मैंने कहा था, तुला राशि को ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि चतुर्थस्थ शनि क्षेत्र में है और क्षेत्र के कारक होने के कारण परेशान तो करेंगे। क्यों परेशान करेंगे? परेशान क्यों करेंगे भाई? इनकी तीसरी दृष्टि, सातवीं दृष्टि और दसवीं दृष्टि विच्छेदात्मक होती है, सभी जानते हैं, फिर परेशान क्यों करेंगे? आइए, असल में ये परेशान इसलिए करेंगे क्योंकि इनकी दृष्टि लग्न पर हो जाएगी। अब ध्यान से सुनिए, शनि की तीसरी दृष्टि षष्ठम भाव पर, यानी परेशानियाँ। षष्ठम भाव किस चीज का घर है? तो रोग, रिपु और ऋण, परेशानियों का घर है। परेशानियाँ जीवन काल में उत्पन्न हो, निसंदेह उससे बचाने का भी ये काम करते हैं। शनिदेव का यही तो कमाल है, ये बचाते हैं परेशानियों से, लेकिन पहले उत्पन्न हो तब तो बचाएँ, उत्पन्न होगी। अब कार्य क्षेत्र पर इनकी दृष्टि पड़ करके कार्य क्षेत्र में लगातार उतार चढ़ाव, जैसा आप चाहेंगे काम नहीं बन पाएगा। समस्या ये होती तो बात बन जाता, कोई दिक्कत नहीं थी। समस्या दूसरी होगी, क्या? लग्न पर इनकी दृष्टि पड़ेगी और आपका हर कार्य विलंबित होने लगेगा। हर कार्य बनते बनते अंत में रुक जाए, बिगड़ता नहीं। शनिदेव बिगाड़ते नहीं हैं, बिगाड़ते राहु हैं। शनिदेव बिगाड़ते नहीं, विच्छेद करा देते हैं, दूरी करा देते हैं। जो चीज दो दिन में होना चाहिए था बीस दिन में होगा। तो अब जरा गौर से समझिए कि लग्न पर पड़ने वाली शनिदेव की दृष्टि ने आपका हर कार्य बाधित किया, कार्य क्षेत्र में परेशानी लगातार बनी रहने लगी और षष्ठम भाव पर दृष्टि, रोग, रिपु, ऋण, चारों तरफ से परेशानी आएँगी। सबको शनिदेव शांत करेंगे। क्यों? क्योंकि होगा वही जो आप चाहते हैं। इस सूत्र को रट लीजिए, ढाई साल काम आएगा, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं। होगा वही जो आप चाहते हैं, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं। आपको इंतजार करना होगा, शनिदेव खुद ही देंगे, सब कुछ देंगे और आपकी चाहत से ज्यादा देंगे। बस आपको धैर्य बनाए रखना है, इंतजार करना है। तुला राशि के जातकों को कहूँगा, अगर आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव वक्री हैं तब तो आप निश्चिंत हो जाइए, शनि की ढैया कुछ भी नहीं करेगी। अगर आपकी कुंडली में वक्री होने के बाद भी ध्यान रखिएगा, चंद्रमा पर इनकी दृष्टि नहीं होनी चाहिए, चंद्रमा से इनकी युति नहीं होनी चाहिए। दृष्टि और युति दोनों ही अवस्थाओं में आप कष्ट के भागीदार हैं, लेकिन अगर ऐसा नहीं है निश्चिंत रहिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव वक्री हैं, आप निश्चिंत रहिए, ये शनि की ढैया आपको ज्यादा कष्ट नहीं देगी। थोड़ी बहुत मानसिक अशांति, कार्य विलंबित, लेकिन सब कुछ हो जाएगा। बाकी हनुमान जी की शरण में आ जाइए, पहले से ही आ जाइए। और मेरी एक बात गांठ बाँध लीजिए, घर के करीब कोई मंदिर ढूंढिए जो हनुमान जी का हो, और नित्य सायंकाल आपको, मतलब अब दुनिया ही समाप्त हो रही हो तो बात अलग है, अगर आप उस शहर में हैं, आप चल फिर सकते हैं, मंदिर में हनुमान जी के पहुँच जाइएगा, उनका दर्शन करिएगा, घर आइएगा। आप देखेंगे कि ढैया को लेकर के जितनी भी बातें कही गई हैं, साढ़े साती को लेकर के जितनी बातें कही जा रही हैं, आई तो हैं, परेशानियाँ दिख भी रही हैं, पर हो कुछ नहीं रहा है, मैं सबसे बच करके निकल रहा हूँ। करके देखिए, बचाव इसी में है। तो प्रिय दर्शकों, आज मैंने ढैया के बारे में बताया। बृहद चर्चा साढ़े साती को लेकर के होगी, क्योंकि ढैया में उतना प्रभाव नहीं जितना कि साढ़े साती में। ये साढ़े सात साल का समय होता है, तो साढ़े साती भी चलने वाली है। धनु, मकर और कुंभ राशि को, कुंभ को प्रारंभ होगी, धनु का आखिरी और मकर का मध्य होने जा रहा है। इस पर चर्चा हमारी आगे होगी। आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते आशा करता हूँ मैंने डराया नहीं, आपको सचेत किया होगा और आप सचेत होंगे, डरने की आवश्यकता नहीं।
हाँ, ग्रह का अपना प्रभाव है, अपना स्वभाव है, अपना काम है, वो देंगे ही जो उनको देना है। बस आप धैर्य बना करके रखिए, भगवान की शरण में रहिए। कल के लिए अपने प्रश्न कार्यक्रम के कमेंट में देना न भूलिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।